नमस्कार दोस्तों आप सभी का सवागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल लविशार यूट्यूब पर दोस्तों मैं आपके लिए जनरल नौलेज का सबसे इंपॉरेंट पार्ट जेग्राफी की जो मोस्ट इंपॉरेंट कोशन करवा रहा था उसका पार्ट 5 वीडियो ल सारे कोशन अच्छे से कर लेना एक्साम में आपको बहुत हैली इसस्टार्ट कर लेते हैं कॉशन न। i m.o वो कौन से atmospheric layer में present है, answer है stratosphere, फिर्ट्स अगर हम बात करें ozone layer की, आपसे exam में question और पुछा जाएगा, कि वह है कौन सा layer है, जो कि हमें sun से harmful radiation आती है, ultraviolet rays, उससे हमें बचाती है, तो answer है वो है ozone layer, और फिर्ट्स exam में आपसे पुछा जाएगा कि जो earth है हमारा, उसके उपर atmospheric layer ह कितने main part है, तो answer है 5 main part है, या आप बोलो 5 main layers है, आपसे जो 5 main layer है, वो पूछे जा सकते है, सबसे पहले जो आता है, वो आता है troposphere, फिर आता है stratosphere, फिर आता है mesosphere, फिर आता है thermosphere, फिर आता है exosphere, मतलब 5 main layer है, और जो हमारा ozone layer है, यह stratosphere layer में है, यहाँ पर मैं आपके लिग इंडिया का वह है कॉछन नमबर टू, वह है कौन सा देश है जिसे कि लैंड और राइजिंग सन के नाम से भी जाना जाता है, आँसर आप जबान, अगर हम बात करें, जबान की इसकी राजदानी है, टोकियो, और फ्रेंट जपान को हम Land of Rising Sun इसलिए बोलते हैं क्योंकि फ्रेंट जपान एक ऐसा देश है जहां पे जो Sun है वो सबसे पहले निकलता है और फ्रेंट इस पे एक्जाम में कोशन और ही पुछा जाएगा important आपसे आपसे यह पूछा जाएगा कि इंडिया का वह कौन सा स्टेट है जिसे की Land of Rising Sun के नाम से जाना जाता है तो फ्रेंट इसका आंसर है अरुनाचल परदेश क्योंकि अरुनाचल परदेश वो राज्या है भारत का जहां पे Sun सबसे पहले निकलता है इंडिया में फ्रेंट इमपॉर्णन कोशन है दोनो इसकि कौन महादीप है जिसे की Madhi नाम से बहतों परिये लाजाता है तो that आंसर है अफ्रीका कौकोशन पर ग्रदेश याख कौन से सी है जिसमें कि जिसका पानी सबसे ज़्यादा नमकीन है पर अगर हम बात करें डैड़ सी की डैड़ सी एक्चॉल में एक सी नहीं है यह एक परकार का लेक है ठीक है बट इसके डैड़ सी के नाम से जाना जाता है इंपॉर्टन कोशन है एक्जाम में कई बार रिपीट हुआ है कोशन नमबर फाइव कर लेते हैं नेम दा हाइएस्ट मल्टी परपस डैम बुल्ट अन दा रिवर रावी रावी नदी पे जो सबसे बड़ा मल्टी परपस डैम बनाया है वो कौन सा है तो आनसर एसका रंजी सागर डैम इंपॉर्टन कोशन है अफरें जो रंजी सागर डैम है पंजाब के पठान को डिस्टिक में है कोशन नमबर 6 नेम दा केनाल विच जोईन मेडिटेरियन सी एंड रेड़ सी वह कौन सा ट्रैक्ट है आन्दरा पर्देश का और तं्मिलांडु का उसे हम क्या बोलते हैं आंसर एसका koromandal और फेंट अगर हम बात करें आंदरा परदेश की और तंमिलांडु इसकी राज़धनी भी आपके लिए important है तंमिलांडु की राज़धनी है चैन्ध और जो फ्रेंस अंदर पर्देश आसकी राजदानी है Amravati, important question है, question number 8, which country is also called a sugar ball of the world, वह कुन सा देश है जिसे की sugar ball of the world के नाम से जाना जाता है, तो फ्रेंस आंसर असका Cuba, important question है, और फ्रेंस अगर हम बात करें Cuba की, ये North America में आता है, important question है, मैं आपको बता दू, इस वीडियो में आपको 20 most important questions करवाँगा, जब आपके 20 questions complete हो जाएंगे, आपको मैं यही 20 questions एक बार फिर से revise करवाँगा, ताकि आपको यह सारे के सारे questions इसी वीडियो में clear हो जाएं, समझ में भी आ जाएं, और याद भी हो जाएं इसी वीडियो में, वीडियो के end मैं आपके 2 questions का test रखा है, दोनों questions का answer आपने मुझे कमेंडर के जरूर देना है, कहने के लिए तो 20 questions है, वर जितनी मैं आपको additional information दे रहा हूं, यह 50 से जाधा questions बनते हैं, और सारे questions और सारी additional information आपके लिए important है, question number 9, name the world's largest river, पानी के हिसाब से नदी है, जिस important question है, मतब जो निल नदी है, वो दुनिया की सबसे लंबी नदी है, और दुनिया की सबसे बड़ी नदी, मतब जिसमें पानी सबसे जाधा है, वो है friends, Amazon river, important question है, exam में कई बार repeat होई है, question number 10, name the country which has the largest coastline, वह है कौन सा देश है, जिसका coastal line जो सबसे बड़ा है, friends, answer है Canada, और अगर इसमें question और important बनता है, exam में आपसे ये पूछा जाएगा, कि भारत का वह है कौन सा राज्य है, जिसका coastal line सबसे बड़ा है, friends, का answer है, गुजरात, जो गुजरात राज्य है, friends, का coastal line सबसे बड़ा है, और गुजरात, इसकी जो राजधानी है, वो गांधी नगर है, औ इसकी राजधानी है, ओटावा, यहां पर मैं आपके लिख देता हूँ, important question है, exam में पूछा गया है, कैनडा की capital, question number 11 कर लेते है, in India, where mushroom rock are found, भारत में जो mushroom rock है, वो कौन से जगे पे पाया जाता है, तो answer है, तो answer है, थार डेजट, और फ्रेंस, exam में आपसे भी पूछा जा equal, अर्थ के उपर, दिन और रात कहां पर बराबर होते है, answer है, इसका equator पर, important question है, और exam में आपके question और पूछा जाएगा, कि, जो हमारा अर्थ है, उसकी उपर, जो सबसे बड़ी, जो मतलब, circle है, वो कौन सा है, तो answer है, equator, equator, जो है, center से पास होता है, अगर हम इसको पूरा rotate करें, friends, ही, सबसे बड़ा circle है, हमारे अर्थ के उपर, important question है, question number 13, mazuli, the largest river island in the world is in which state, friends, जो mazuli, जिसे की, सबसे बड़ा river island कहा जाता है, ये, इंडिया के कौन से state में है, तो answer है, answer है, इसका, असाम में है, important question है, question number 14, name the first person who used the word geography, फिन, जो word geography है, उसे सबसे पहले, किस ने use किया था, answer है, इसका, aristothenis, ने, ये question भी, friends, important है, exam में कई बार repeat हो, friends, मैं आपको सारी question important, इसले बोल रहा हूँ, क्योंकि, friends, यही question है, जो हर साल, हर government exam में पूछे जाते हैं, तो, friends, आप किसी भी complete exam के preparation कर रहे हो, अगर आपने मेरी ये सारे part, और ये सारे question अच्छे से क क्या measure करते हैं, answer है, इसका wind velocity, अगर आप से ये पुछा जाए, कि wind velocity को measure करने के लिए कौन सा scale यूज होता है, तो, friends, वहाँ पर generally आपको animometer दिया होगा, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, animometer जो होता है, वो wind velocity को measure करता है, बट, friends, अगर आप से question इसले से पुछा जाए, कि Buford skill के लिए किस से क्या measure करते हैं, उसका answer, friends, यह है, wind velocity, दोनों question exam में पूछे गए है, और important है, question number 16 कर लेते है, नागर अरजुन सागर multi-purpose project is located on which river, जो नागर अरजुन सागर multi-purpose project है, वो कौन सी नदी के ऊपर है, तो, friends, answer है, इसका Krishna नदी पे है, और, friends, exam में आप से question और पूछा जाएगा कि जो नागर जुन सागर multi-purpose project है, वो इंडिया के कौन से state में है, तो, इसका answer है, friends, यह आंदरा परदेश में है, ठीक, यहां पे लिख देता हूँ, आंदरा परदेश में है, question number 17, खरीफ crop harvesting season in India, is, friends, जो खरीफ crop है, वो भारत में कब बोई जाती है, तो harvest किया जाता है, important है, question number 18 कर लेते हैं, which type of forest is most widespread in India, भारत में वह कौन से type का forest है, जो सबसे जादा फैला हुआ है, answer है, tropical deciduous forest, important question है, exam में कई बार रिपीट हुआ है, question number 19, name the atmospheric layer which reflects radio wave, atmosphere का वह कौन सा layer है, जो की radio wave को reflect करता है, तो answer है, ionosphere, जो radio wave होता है, यह हम basically communication में use करते हैं, और हम क्या करते हैं, फ्रेंज, ionosphere को use करते हैं, अपनी signal को reflect करवाने के लिए, important है, exam में कई बार रिपीट हुआ है, question number 20, willy-willy is the tropical cyclone occurring at the coastal, often, जो willy-willy जिसे की, जो की cyclone है, यह कौन से coastal पे आता है, तो answer है, northwest Australia में, important question है, exam में कई बार रिपीट है, मैंने आपको 20 questions समझ में भी आगे होंगे, मैंने आपको बताया था, जब मैं आपको 20 questions करवा दूगा, उसके बाद मैं आपको 20 questions एक बार फिर से revise करवाओंगा, ताकि friends, आपको यह सारे के सारे questions इसी वीडियो में clear हो जाए, समझ में भी आजाए और याद भी हो जाए, और याद भी हो जा आपको आपके फोन पर मेल जाए, question number one, ozone layer is present in which atmospheric layer, right answer is stratosphere, question number two, which country is also called as land of rising sun, right answer is Japan, question number three, which continent is also called as dark continent, right answer is Africa, question number four, name the sea which have highest salinity, right answer is dead sea, question number five, name the highest multi-purpose dam built on the Ravi river, right answer is Ranji Sagar Dam, question number six, name the canal which join Mediterranean Sea and Red Sea, right answer is Swiss Canal, question number seven, name coastal tract of Andhra Pradesh and Tamilandu, right answer is Koro Mandal, question number eight, which country is also called as sugar ball of the world, right answer is Cuba, question number nine, name the world's largest river, right answer is Amazon river, question number 10, name the country which has the largest coastal line, right answer is Canada, question number 11, in India where mushroom rocks are found, right answer is third desert, question number 12, on earth where day and nights are equal, right answer is at equator, question number 13, Mazuli, the largest river island in the world is in the switch state, right answer is Assam, question number 14, name the first person who used the word geography, right answer is Aristothenes, question number 15, Buford scale is used to measure which quantity, right answer is wind velocity, question number 16, Nagarjun Sagar multi-purpose project is located on which river, right answer is Krishna river, question number 17, question number 17, question number 17, Kharif crop harvesting season in India is, right answer is September to October, question number 18, which type of forest is most widespread in India, right answer is tropical deciduous forest, question number 19, name the atmospheric layer which reflects radio waves, right answer is ionosphere, question number 20, Willi Willi is the tropical cyclone occurring at the coastal of, right answer is Northwest Australia, second application,azuje river from the coast, question number 28, reading that马nyystem thinker attempts at the coast when social center has the gospodar water, right answer is neutral as rain, right answer is जोजन लेर इस प्रेजंड इस प्रेज़ इन विच अप्शन दे देताओ मैं आपको इन्सटाइब और आप ने मुझे प्रेज्ट रकर ज़रूर देना है उमीद करताओ मैं यह वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिये चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीचि कोचिंग प्रवाइट की जाती है मैस की रिजनिंग की इंगलिश की जीके की बिल्कुल एक्सपर्ट लेवल की मतलब फैंट्स आप हमारे चैनल के साथ जूड़ते हो आपको किसी भी कोचिंग सेंटर को जाने की शुरुत नहीं पड़ेगी मतलब फैंट्स वो सब कुछ पढ झाल